नवसकार सात्यू मैं हूँ एडवगड सोक्चोधरी आहाँ सात्यो अपन बात करेंगे दुबई से रिलेटेड हालांगि दुबई से रिलेटेड जोब से रिलेटेड में सब कंट्यू के बारें बताता रहता हूँ ये विकेंसी उन लोगों के लिए है खास तोर से जो लोग टेलर का काम करते हैं क्योंकि इतने सारे कमेंट्स बगरा या फिर वोट्सप पे परसनली लोग पूछते रहते हैं कि सर्ट टेलर का जोब बताओ टेलर का जोब यह ऐसा जोब है कि हर आदमी के ऊपर यह चीज लागू नहीं होती जो टेलर है वही इस वीडियो को देखें बाकी इसको आप स्किप कर सकते हैं क्युक्ίο आपके काम का वीडियो नहीं रहेगा ठीक हैशा इसलिए मैं ये बता रहा हूं आपको अगंत बात कर रहा है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं अगर आप टेलर हैं दुबई में टेलरिंग के जोब से रिलेटेड आप जाना चाहते हैं तो भाई देखिए पहली बात बता दूंकि टेलर के डायरेक्ट जोब नहीं आते मैंने मेरे पास नहीं देखिए अब तक कि कोई इधर उदर से एक राव लग इश्यू होता है कि टेलर का वीजा आपको खुद को लेना पड़ता है अगर आप टेलर के जोब में जाना चाहते हैं तो वाई देखिए शेली वही यह बाराज सो तेरा सो दराम आपको खाना मिल सकता है क्यूंकि टेलरिंग में कोई कंपनी दो है नहीं बड गंटे प्लस जुम्माई की चुटी होती है मेडिकल इंसोरेंस अकुपटेशन वगएरा वो मिल जाती है रहना वगएरा मिल जाता है तो सोटली माली जी कि खापी कि अगर इसमें सिद्धी सी बात करें तो 2530 रुपया बाराम से इसमें कमा सकते हैं यह तो गई 2000 राम यानि 2500 राम आप महिने का इसमें कमा सकते हैं लेकिन इसमें 12-13-14 गंटे तक काम आप करोगे वह जितना काम करोगे 3000, 5000, 2000 कितना भी आप कमा सकते हैं वह आपके उपर डिपेंड करेगा दोनों तरह के से मने बता जिया जोब करोगे 1200-1300 प्लस खाना मिल जाएगा ठीक है और अगर उसके उपर आप काम करते हो जैसे 3-4 गंटे और टाइम घर रहे हो तो वह नक के इसाब से आपका और टाइम में सामिल हो जाएगा तो कहने का मतलब टेलरिंग के जोब में ठीक है बंदा अराम से कमा लेता है पैस अब 30,000 के सम्तिंग अराम से इसमें इंकम हो जाती है रहना खाना बगएर मिल जाता है ठीक ह वहां जाके आपका वीजा कंवर्ट होगा 2 एर्स का ठीक है यहां से वीजा टिक्ट लेके जाएए वहां पर आपका 2 साल का वीजा लग जाता है आपका को जानकार है या पिर ऐसे ओफिसे होती है जो अबर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसमें अपलाई कर लीजिए और ताकि हर रोज इसी से रेलेटेड आपको सही जानकारी मोटिवेशन आपको मिलता रहे जहें वंदमाद